पिरे दर्शको नमस्कार, मेरे पिरे दर्शको रिश्यू जोतिस में आपका स्वागत है दर्शको आज हमें बहुत ही महत्पून विशे पे विचार करेंगे कि कुणली में कुछ योग ऐसे होते हैं जो वार, तिथी और नक्षत्र के सहयोग से बनते हैं जिस प्रकार हम सभी शहद को, मधू को और देशी घी को अलग-अलग तरीके से शुद मानते हैं लेकिन उन दोनों को मिला दिया जाता है तो जहर बन जाता है जोतिस में भी इसी प्रकार तिथी वार और नक्षत्र के सहयोग से विश्योग बनता है उस विश्योग में पैदा होई कन्या को विश्कन्या माना जाता है और पुरुस को विश्पुरुस माना जाता है ऐसा योग उसके जिवन के लिए हानिकारक होता है और दामपत्यशुक नहें मिल पाता आईए विचार करते हैं वो कौन-कौन से योग हैं जिन में बालक उत्पन होने से विश्कन्या या विश्पुरुस माना जाता है दर्सको हमारे जोति सास्त में दित्य तिथी हो दित्या चे शुकल पक्षी हो या कृष्ण पक्षकी हो दित्या तिथी रवीवार का दिन हो सत्विजा या असलेशा नक्षत्र हो तो विश्कन्या योग बन जाता है दित्या तिथी हो सनिवार हो और असलेशा नक्षत्र हो उसका भी विश्योग बन जाता है सब्तमितिति हो मंगलवार हो असलेशा शत्विजा और विशा का नक्षत्र हो ऐसे योग में उत्पन कन्या या बालक विश्कन्या या विश्पुरुष माना जाता है सब्तमितिसी योग शनिवार का दिन हो और किर्थ का नक्षत्र हो यह भी विश्कन्या योग बनता है द्वादसीति थी रविवार का दिन हो किर्थिका नक्षत्र हो विशा का नक्षत्र हो और शत्विजा नक्षत्र हो यह भी विश्कन्या योग माना जाता है द्वादसीती थी मंगलवार का दिन हो और शत्विया नक्षत्र हो यह भी विश्कन्या योग माना जाता है द्वादसीती थी सनिवार का दिन हो किर्थ का नक्षत्र हो विशा का नक्षत्र हो यह भी विश्कन्या योग माना जाता है इस परकार ये एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ तिथियों और वार और नक्षत्र के अनुसार विश्योग माने गए हैं दर्सको उसके पाद दो विश्योग और हैं जो ग्रहों की इस्तिति के अनुसार पर है जो ग्रोडवारा छटे भाव में एक पापगरह हो तथा दो शुब गरह हो वो भी विश्योग माना जाता है लगर्ण में शनी, पंचम में सूरिय और नवबाव में मंगल वो भी विश्योग माना जाता है दर्सको तिथी, वार और नक्षत्र के अनुसार विश्कन्ना योग है अगर ऐसे जाते कि कुण्ली में ऐसा योग भी हो और ग्रहों की इस्तिति अशुब हो तो वह योग और परभावी हो जाता है परन्तु एक बात और भी है अगर केवल विश्कन्ना योग हो उस इस्तिती में सब्तमेश जैसे इस कुण्ली में हम विचार बताएंगे कैसे है पहले व्याख्या सुन लो अगर कुण्ली में सब्तमेश बलवान हो और शुब स्थान पर हो और शुब परभाव हो तो विश्कन्ना योग भंग हो जाता है गुरु और शुक्र आदी की सुबस्तिती जो पंचमेश और सब्तम भाव से संबंद रखती है वो सुबस्तिती भी विश्कन्ना योग को भंग कर देती है और विश्कन्ना योग हो और गिरहों की इस्तिती अशुब हो तो ऐसा बालक का जीवन विर्थ हो जाता है तो आईए अभी इसी से संबंद एक योग की कुली मेरे पास है उसमें हम विशार करते हैं बालक का जनम 29 जोन 85 सुकल पक्ष 12 शनीवार को विशा का नक्षत्र में हुआ यह सात्वा जो विशकन्ना योग है द्वादसी हो शनीवार हो किर्थिका या विशा का नक्षत्र हो तो यह विशकन्ना योग में जातक पैदा हुआ अब विचार करते हैं साथ के साथ इसमें गिरहों की इस्तिती जनम के समय पर मिथुल लगन ग्यारे अंस लेकर के उद्य हो रहा था लगन में मंगल और सूर्य दोनों बैठी हैं मंगल अस्त है दिते भाव में लगनेश बुद्ध करक रासी में हैं तीटे भाव में सिंग रासी है चतुर्ट भाव में कन्या रासी पंचम भाव में केटू चर्मा शनी है चटे भाव में विर्षिक रासी सब्तम भाव में धनु रासी अस्तम भाव में गुरू नीच रासी में वक्री है नौप भाव में कुम्राशी और दसम भाव में मीन राशी और एकादस भाव में शुक्र राहू की इस्थिती बनी द्वादस भाव में विशब है। गिरहों की स्थिति बनी दर्सको इस जात्यक का जनम विश्कन्य योग में हुआ Kita अब हम बात करते हैं सब्टम की जैसा कि मैंने अपने योग में बताया सब्टमिस बल्वान वो सब्टम भाओ जीवन साथी का भाओ है इस भाओ में जात्त की कुनली में धनुरासी है धनुरासी का स्वामी गुरू बनता है गुरू कुनली में केंदणधिपति दोसी है और गुरू अस्तम भाव में नीच रासी में वक्री है माना कि नीच रासी में वक्री होने से नीचत्र खतम हो जाता है लेकिन अस्तम भाव में सब्तमेश का होना कोई फाइदे वाली बात नहीं है चाहे उचका ही होने दो कोई मतलब नहीं है उसका एक बात और मैं आपको यहां से बता दूँ आपकी कुल्ली में किसी में भी जब सप्तमेश गुरु बनता है या सप्तमेश बुद्ध बनता है तो दोनों को केंद्रा धिपती दोशी अधिक होता है केंद्रा पती दोशी भं पंचमेश से हो नौमेश से हो लगन से हो तो उसका दोस्त भंग हो जाता है और पून्तयासू फल देने में क्या रहता है इस कुल्णी में सब्तमेश गुरु अस्ठम भाव में चला गया नीच का तो व्रक्यान छोड़ दो क्योंकि वक्री है तो नीच चत्व हो जाता है लेकिन अश्ठम में चला गया और सब्तम भाव पर कोई द्रिष्टी नहीं है अब हम इसमें विश्कन्या योग तो हमने बता दिया हम अब इसमें ग्रहों का प्रवाव देखते हैं सब्तम भाव को देख रहा है मंगल सब्तम भाव को देख रहा है शनी की तीसी द्रिष्टी सब्तम भाव पर है राहू की नवम द्रिष्टी सब्तम भाव पर है दर्सको जो तिस में चार ही क्रूर ग्रह माने गए हैं सूरिय मंगल शनी और राहू इन चारों की द्रिष्टी सब्तम भाव पर है तो आप इस जाते की कुली में डबल योग हो गया विश्कन्य योग भी हो गया और गिरहों का प्रभाव सत्वम भाव पर भी हो गया और जो भंग होने की इस्तिती है गुरू सत्मेज की वो भी नहीं है जातक का विवा हुआ विवा की थोड़े से दिन के बाद ही जैसे थे वैसा हो गया वो भी चली गई ठीक है ने दर्सको ऐसी योग की कुली में अगर आपका भंग नहीं हो रहा है आपके बच्चे का भंग नहीं हो रहा है आपके रिस्धार का विश्कन्य योग भंग नहीं हो रहा है और ग्रहों की इस्तिती ऐसी है उसका ग्रहों के हिसाब से दोशनिवारन विष्क करना योग का दोशनिवारन करके विभा करना चाहिए वरना जीवन साती साथ नहीं तिकेगा इस लड़क के साथ भी ऐसा ही हुआ बिना कोई दोशनिवारन के शादी तो हो गई दो-चार मेहने के बाद नहीं चले गई इस जातक आज 38 साल का है दर्शको मैं आपको एक बात बता दूं मैंने इससे पहले एक वीडियो बनाया था कि गुरू पर सनी का परभाव हो ऐसा परभाव सभी शुकों की हानी करता है मेरा आप वो वीडियो पुने देखो मैंने उसमें आपको बताया था कि इस घर में तीन पुरुष जातक हैं तीन पुत्र हैं एक पिता के तो एक की कुणली पर मैंने पहले वीडियो बनाया दूसरी की कुणली यह है जैसे विर्च होता है ना ठूट खड़ा रहता है शाखा लगारियों की कमी है आप अंदाजा लगाए एक जातक एक बाप ऑगर तीन लड़के हों जब तीन लड़के होते हैं तो बाप बड़ा परफुलित रहता है माँ बड़ी परफुलित मेरे तीन लड़के हैं लेकिन दोस्ति नहीं देखते का करम के हिसाब से क्या दोस्त पड़ेगा दर्सकों करम फोल सब को भुगतना पड़ेगा मैंने आज आपको कि इस कुंडली में जो साथ आठ विश्कन्य योग बनते हैं उन योगों के बारे में आपका मार्ग दर्शन किया सामा ने तोर पर सीधा जीवन साथी के भाव का विरन किया और बताया कि यह जातक अभी 38 साल का है जैसे थे वैसा ही है कोई फाइदानी ऐसी कुल्डियों में जातक का जीवन निर्थक हो जाता है वेर्थ हो जाता है उस जीवन का कोई साथ नहीं रहता दर्सको समय रहते इन उपायों का होना अतियावशक है मनुष ने जनम लिया है अपना करम भोगने के लिए लिया है और मनुष योनी बहुत अच्छी योनी मिली है इसी में हम कुछ कर सकते हैं बाकी में कहीं कुछ करने का कोई चांस नहीं है आगे मैं आपको जब समय आएगा जब बताऊंगा कि कौन-कौन स्वर्ग में जाते हैं कौन नर्क में जाते हैं उसका भी वीडियो बताकर बताऊंगा लेकिन पहले आपका मार्ग दर्शन में इस विश्कन्ना योग से कर दूँ ताकि आपके संबंद में कोई ऐसा योग है जो कि आप ग्रह को नहीं जानते हैं तो सीधा इन को देखिए मैंने लिखित में आपको दिया है वीडियो सेव किजिए वीडियो अंतक देखिए और आपका मार्ग दर्शन हुआ है तो दसको मैं यह जरूर कहूंगा मेरा वीडियो आप लाइक करें आपका मार्ग दर्शन और मैं इसी तरह से वास्विक कुम्री लेकर के उधारन के साथ आपका माग दर्सन करता रहा हूँ धन्यवाद